और बाकी बचे बंगाल चुनाव को एक फेज में ही कराने पर आयोग ने क्या दिया जवाब दिली घोश क्यों हुए बैन और चुनावी कारकरमों में कैसे ओड़ रही है करोना गाइडनाइन्स की धजियां बंगाल चुनाव से जुड़ी तमाम एहम खबरें टॉप 9 बैटल बढ़ते मामलों की वज़े से की ममता ने राज्य में आठ चरण में चुनाव कराने की एक बार फिर आलोचना की बिंगॉल में चीफ एलक्टोरल ओफिसर ने आज सरवदनी बैठक बुलाई है बैठक हाई कोट के उस निर्देश के बाद बुलाई गई जिसने चुनाव पचार के दौरान कोरूना गाइडलाइन्स के सकती से पालन की बात कही गई है आयोग ने सभी पार्टियों से कहा ह कि उनकी पार्टी में बिंगॉल में वो अकेली नेता नहीं है लहाजा एक दिन पचार न करने पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा चुनावायोग ने बीजेपी नेता सायंतन बसु को नोटिस जारी कर उनके भड़काओ वयान के लिए 24 घंटे में जवाब मांगा है सीतल कुची की घटना पर सायंतन ने वयान दिया था कि तुम एक मारोगे तो हम चार मारेंगे सायंतन ने ये भी कहा था कि आप जादा खेला करने की कोशिश मत करिये वरना हम भी सीतल कुची का खेल कर खेलेंगे मुझीदाबाद की शमशेर गंज विधानसवा सीट से कॉंग्रस उमीदवार जाउल हक की कोरोना से मौत हो गई कुछ दिन पहले जाउल कोरोना संक्रमत हुए थे कुलकाता के एक निजी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था जहां उनकी मौत हो गई बेंगौल कॉंग्रस के सचेव रोहन मित्रा ने ट्वीट कर इसके जानकारी दी और कहा है कि हम जिस वास्तविक्ता का सामना कर रहे हैं उसको समझ ये इस साल जिंदा बचिए कुलकाता में ममता बनाजी की रोडशो में समाजवादी पार्टे की जान सज़्या बच्चन भी शामिल हुई जन समर्थों की भारी भीड के साथ निकाले गए इस रोडशो में सोचल डिस्टेंसिंग और दूसरे हथियास का खुले आमोलंगन हुआ तमाम दूसी पार्टियों के प्रचार में कुछ यही आलम है बीर भूम में बीजेपी प्रत्याशी जगनाथ चट्टोपाध्याई पर हमला किया गया है आरोप है कि यह हमला टीम्सी समर्थ को ने किया है हमला की घटना के बाद जगनाथ चट्टुपाद ध्याई ने कहा है कि ऐसी चीजों से बीजेपी के कारेकरताओं का होसला तूटने वाला नहीं है ग्रेमंत्री अमिश्चा आज कुलकाता में 6 चुनावी इविंट में शामिल हो रहे हैं इन में दो रोडशो और एक पब्लिक मीटिंग शामिल है वहीं ममता बनर जी भी आज चार चुनावी कारक्रमों में शिर्कत करने जा रही है इस बीच कोरोना संक्तमत होने की वज़े से योगी अधितनात की बिंगॉल में होने वाली सभी रैलियां रद कर दी गई है ममता बनर जी ने कहा है कि शुबेंदू अधिकारी बीचेपी में इस वज़े से शामिल हो गए है क्योंकि उनका पैसा फासा हुआ है शुबेंदू की 2014 से ही हमें शाह से बादचीत हो रही थी ममता ने दावा किया है कि जो लोग पार्टी छोड़ कर गए है उससे हमारी टीमसी साफ हुई है ममता ने बीजेपी पर नंदी ग्राम में 10 बूत पर गरबड़ी करने का आरूप लगाया